सो आप सभी का स्वागत है और <clears throat> आज हम गीता के दसवें अध्याय से चर्चा करेंगे, इसका ओवरव्यू करेंगे। पिछले नौवें अध्याय में आपने इसका ओवरव्यू देखा होगा वैकुंठ चंद के द्वारा। और नौवें अध्याय के अंत में भगवान मन मना मत मत भक्त मत भक्तों इस श्लोक से <clears throat> अंत कर रहे हैं और भक्ति योग के विषय में बता रहे हैं। और यहाँ पर इस दसवें अध्याय से भगवान इसी को आगे बढ़ाते हुए कि एक कैसा भक्ति योग में कार्य एक भक्त करता है और भगवान की अलग अलग विभूतियों को जानकर कैसे अपना मन को निवेश, मन को अपने निवेश करता है भगवान की विभूतियों को, ओपुलेंसेस को जो इस जगत में दिखती है। और भगवान अपने इस जगत में जो ओपुलेंस उसको देखती है उसके बारे में बताएंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ बहुत समझने वाली है, यहाँ पर भगवान अपनी विशेषताओं के बारे में बता रहे हैं कि हाँ देखिए, जैसे जितने भी चमकने वाले चीज़ें हैं उनमें से सूर्य मैं हूँ, है ना। तो यहाँ पर भगवान अपनी ग्रेटनेस को यहाँ पर बताने का प्रयास, बताने का प्रयास नहीं, बता ही रहे हैं। <clears throat> और ताकि देखिए क्या होता है कि जो सामान्य जीव है या सामान्य ह्यूमन बीइंग है, वो ये सोचता है भगवान के पास जाके कि हाँ क्योंकि मुझे भगवान से कुछ चाहिए, भगवान सबसे शक्तिशाली हैं। तो जैसे हमने पहले भी बताया था, भय, आशा और कर्तव्य बुद्धि और प्रेम, इनके साथ, इन इच्छाओं के साथ भगवान की पूजा के लिए, उपासना के लिए लोग आते हैं। कुछ लोग भय के साथ आते हैं, कुछ एक आशा लेके आते हैं, कुछ कर्तव्य बुद्धि मानकर आते हैं कि हमें भगवान को मानना ही चाहिए, कुछ भगवान से प्रेम करके उनकी उपासना करते हैं। तो जो पहली कैटेगरी है, जो भय, डर के कारण भगवान के पास आते हैं, तो सबसे बड़ा उनका पहला कॉन्सेप्ट ये होता है कि भगवान सुंदर है या नहीं है, ये बात की बात है, भगवान सबसे शक्तिशाली है, पावरफुल है और उन्हीं से सारी दुनिया चलती है। हम कुछ गलत करेंगे तो हमें शायद पनिशमेंट मिलेगी। तो उनका जो भगवान की उपासना का जो आधार होता है वो भय होता है, <clears throat> डर के भगवान के पास जाते हैं। और <clears throat> तो यहाँ पर भगवान अपनी ग्रेटनेस को इस्टेब्लिश कर रहे हैं, स्थापित कर रहे हैं कि मैं देखो कितना महान हूँ, मेरी ग्रेटनेस देखनी है। देखिए भगवान इस श्लोक में चतुर्श्लोकी गीता भी आएगी जहाँ पे भगवान गीता का बिल्कुल सार भी देंगे। और यहाँ पे अपनी भगवान अपनी महानता का, महानता को स्थापित भी कर रहे हैं, ग्रेटनेस को इस्टेब्लिश कर रहे हैं। और यहाँ पर भक्ति योग के ज्ञान में और कुछ खुलासा कर रहे हैं, है ना। तो अब अर्जुन को कहते हैं पहले श्लोक में, यहाँ से शुरुआत होती है दसवें अध्याय से। पहले श्लोक में बताते हैं कि हे अर्जुन, अब जो है ये ज्ञान जो मैं आपको देने वाला हूँ, जितना भी ज्ञान मैंने आपको पहले दिया है, यानी नौ चैप्टर तक जो भी दिया है, इस सबसे बड़ा ज्ञान देने वाला हूँ, है ना। Now this, this knowledge is परमम वचा, greater than what I spoke earlier. जो मैंने पहले बोली है इससे ज़्यादा मैं आपको बड़ी चीज़ बताने वाला हूँ, है ना। और फिर भगवान कहते हैं दूसरे श्लोक में, देखो मेरे बारे में कोई भी नहीं जानता, है ना, ना कोई देवता जानते हैं, ना कोई बड़े बड़े साधु संत जानते हैं, कि <clears throat> मेरे जो ऐश्वर्य हैं, मेरी कैसे उत्पत्ति होती है, मैं मतलब कैसे आता हूँ, ये सब रहस्य में है उनके लिए, किसी को नहीं पता। क्योंकि मैं ही इन सभी बड़े बड़े संतों, साधुगण या जो विद्वान लोग हैं या फिर जो देवता हैं, इनका सूत्र मैं ही हूँ, तो ये मेरे को कैसे जान सकते हैं। लेकिन तीसरे श्लोक में बताते हैं, फिर पहले श्लोक में बताया कि अर्जुन आपको मैं अब उत्तम ज्ञान दे रहा हूँ, दूसरे में बताया कि मेरे बारे में कोई नहीं जानता, है ना। कोई आपका मित्र आपको कहे देखो एक सीक्रेट की बात बता रहा हूँ, है ना, सिर्फ आपको बता रहा हूँ, कितना इंटीमेट लगता है, कितना घनिष्ठ लगता है उससे ना, <clears throat> कि हाँ मुझे, मैं इतना खास हूँ, ये मुझे बताना चाहता है। अब तीसरे में कहना है अगर मेरे बारे में कोई जान जाता है तो सब तरह के पापों से मुक्त हो जाएगा, है ना। जैसे पहले भी हमने गीता के चौथे अध्याय में देखा था, भगवान बता रहे थे कि जो मेरे जन्म कर्म को दिव्य समझता है वो इस जगत को छोड़कर आध्यात्मिक जगत में आता है और दोबारा यहाँ पे नहीं करता। तो इसी बात को भगवान यहाँ पे बता रहे हैं कि भगवान के बारे में जो सत्य कोई व्यक्ति समझ जाता है तो उसके सारे पापों से मुक्त हो जाता है और व्यक्ति कभी वो भ्रमित नहीं होता, है ना। अब आगे बताते हैं चौथे श्लोक में <clears throat> कि कई तरह के गुण हैं जो भगवान बता रहे हैं जो मुझसे आते हैं। वैसे तो हर चीज़ भगवान से आते हैं, लेकिन भगवान कुछ विशेष चीज़ों का फिर भी उल्लेख कर रहे हैं यहाँ पे। जैसे कहते हैं बुद्धि, हर किसी को बुद्धि चाहिए, इंटेलिजेंस चाहिए, भगवान कह रहे हैं मुझसे आती है। ज्ञान मुझसे आता है। फ्रीडम फ्रॉम इल्यूजन, माया से जो हट के ज्ञान मुझसे आता है। Forgiveness, truthfulness, sense control, mind control, happiness, distress, fear, fearlessness, सारी चीज़ें गुण मैंने ही बनाए हैं। और फिर इसके बाद बताएं जितने भी जो प्रोजनाइटर से, मतलब जिन्होंने भी इस सृष्टि के आगे प्रोजनी क्रिएट करी, आगे से संतानें उत्पन्न करी, सृष्टि को चलाया, और जो सृष्टि के पहले व्यक्ति में से रहे हैं, जैसे चार कुमार, इनको भी मैंने उत्पन्न किया। सप्त ऋषि हैं, चार कुमार भगवान बता रहे हैं, मैंने मेरे से ही आए। और <clears throat> फिर आप बताते हैं जो उन सब चीज़ों को समझता है। पहले एक से सात श्लोक में यहाँ पे भगवान ये बता रहे हैं कि कोई मुझे नहीं जानता, हालांकि सबका मैं ही स्रोत हूँ, इस चीज़ को बता रहे हैं। चौथे से छः, चार से छः, चार पाँच छः श्लोक में भगवान अलग अलग क्वालिटीज़ और सप्त ऋषियों के बारे में बता रहे हैं, ये सब मुझसे ही आए हैं। भगवान देखो अपनी महानता बता रहे हैं। जैसे मैं पहले बताया था कि एक Bhagavad Gita ही ऐसा ग्रंथ है पूरे दुनिया में जहाँ पे supreme personality of Godhead अपने बारे में बता रहे हैं, है ना। कहीं भी ऐसा वर्णन नहीं आता, है ना, कि किसी भी ग्रंथ में ऐसा वर्णन नहीं आता कि मैं भगवान हूँ, है ना, चाहे जीसस क्राइस्ट है, प्रॉफेट मोहम्मद, यहाँ पे सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड भगवान अपने बारे में बता रहे हैं। और हम भारतीय होने के नाते ये गीता हमारे पास उपलब्ध है तो बहुत, बहुत सौभाग्यशाली भी हैं। <clears throat> आप क्या बताते हैं भगवान कि अगर कोई मेरे इन चीज़ों के बारे में जानता है, मेरे इस ऐश्वर्य शक्ति के बारे में जानता है, तो मुझे शरणागत होता है।
बिना किसी शंका के मेरी भक्ति में लगता है, है ना, बिना किसी हिचक के मेरी भक्ति में लगता है। तो पहला यहाँ पे भगवान अपनी भगवत्ता या जो कहेंगे जो महानता को स्थापित कर रहे हैं, इससे कि भगवान कितने महान महान है, है ना। सब चीज़ मुझसे ही निकला है, जितनी भी दुनिया में चीज़ें दिखती हैं सब भगवान से। किसी साइंटिस्ट के अंदर भी बुद्धि आ रही कि कैसे मैं ग्रेविटी ग्रेविटेशनल लॉ निकालूं या कुछ भी एवोल्यूशन थ्योरी निकालूं, ये भी भगवान द्वारा दी गई है <laughs> है ना। जो भगवान से चाहता है वो भगवान उसको दे देते हैं। जो चीटर्स गेट चीटेड, जो धोखा पाना चाहता है तो भगवान उसको धोखा भी देते हैं, है ना। आगे भगवान बताएंगे इसमें। तो दुनिया में हर कोई व्यक्ति, जैसे मैं अभी एक भागवतम क्लास में चर्चा कर रहा था, दुनिया में हर व्यक्ति महान बनना चाहता है, शक्तिशाली बनना चाहता है, है ना। और ये बद जीव की एक डिफेक्ट भी है, एक डिजीज़ भी है। क्या डिजीज़ है उसकी? उसकी बीमारी है कि जब वो भगवान को छोड़ के जगत में आता है तो भगवान से कॉम्पीट करना चाहता है, लड़ना चाहता है, है ना। भगवान मैं भी अट्रैक्ट अट्रैक्टिव बनूँ। ये हम सुनते हैं कई बार है, लेकिन ये हम सबकी बीमारी है। इसको अगर गौर से डीपली देखेंगे, हम वास्तव में कृष्ण बनने का ही प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि जब तक हम शुद्ध भक्त नहीं बनते, हमेशा कृष्ण का चिंतन नहीं करते, पूरी तरह से सब अनर्थ से मुक्त नहीं होते, तो हम कृष्ण बनने का ही प्रयास कर रहे होते हैं। हमारी अपनी हर इच्छा को अगर चेक करें, मैं करने का क्या प्रयास कर रहा हूँ, है ना। मैं बहुत बड़ा साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ <clears throat> या मेरी बहुत एम्बिशंस है, किस लिए? कृष्ण के लिए थोड़ा करना चाहते हैं, अभी अभी प्राप्त करना चाहते हैं। तो वास्तव में हम किसी न किसी रूप से महान बनने का प्रयास करें, शक्तिशाली, है ना। जो शक्तिशाली है वो अट्रैक्ट भी करेगा। और हम बनना चाहते हैं कुछ उपलब्धियों के द्वारा और कुछ सामग्री एकत्रित करने के के द्वारा, जिसके बाद जितना ज़्यादा एक्यूमुलेशन है उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव है। कोई सौंदर्य के द्वारा अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो बेसिकली हर किस किसको अपना चेहरा पसंद नहीं है, हाँ? कितनी बार हम शीशे में अपना चेहरा देखते हैं, तो हम कृष्ण बनने का प्रयास कर रहे हैं। भक्ति की विधि सारी यही है कि आप भौतिक जगत में रह के आनंद ले सकते हो, सुखी रह सकते हो, लेकिन और ये खुश रहना हमारी वास्तविक स्थिति भी है, क्योंकि आनंदमय अभ्यासात भगवान हमेशा खुश रहते हैं। आनंदमय अभ्यासात हमेशा पूर्ण रूप से ही the God has complete enjoyment, full enjoyment, and being the part and parcel of God, we also are suppose to get और should be getting the complete enjoyment. But the point is, when we are separate from Krishna, we cannot experience the complete enjoyment. है ना? In various bodies, we may experience some enjoyment, है ना? But cannot complete enjoyment. And we cannot be satisfied unless we have complete enjoyment. जैसे प्रभुपाद एक उदाहरण देते थे, रेगिस्तान में गीला करने के लिए एक बूंद काफ़ी नहीं है, उसको सागर चाहिए उसको गीला करने के लिए, उसको सही एक उपजाऊ बनाने के लिए, वहाँ पे रहने के लिए सागर चाहिए, एक बूंद से काम नहीं होगा। इसलिए हम देखें <clears throat> दुनिया में जो भी कार्य करते हैं ये लॉजिकल है, बहुत डीपली इंट्रोस्पेक्शन करके व्यक्ति समझ सकता है, इंटेलेक्चुअल बेस पे भी। अब स्पिरिचुअल बेस की बात नहीं करते कि हाँ दुनिया में मुझे चाहिए क्या, वास्तव में चाहिए प्रेम, है ना, हैप्पीनेस, एंजॉयमेंट, जो मिल नहीं रही। तो भगवान बता रहे हैं, यहाँ पे गारंटी दे रहे हैं, जो मुझे शरणागत होता है, मेरी भक्ति प्राप्त करता है, वो मुझे शरणागत करके हर प्रकार के पाप से मुक्त हो जाता है, यानी उसका हृदय शुद्ध हो जाता है। भक्ति करने के लिए पाप से मुक्त होना बहुत बहुत ज़रूरी है, भक्ति में दृढ़ होने के लिए, है ना। ये भगवान बताते हैं गीता में सातवें अध्याय में कि वो व्यक्ति दृढ़ता से भक्ति नहीं कर सकता जब तक उसके पाप बचे हुए हैं या बहुत ज़्यादा पापों का स्टॉक है। <clears throat> हम सुनते हैं कि व्यक्ति ज़्यादा प्रोसेस में इतना डिटर्मिन नहीं हो पाता, है ना, क्योंकि उसके पाप कर्मों का जो स्टॉक है बहुत ज़्यादा है। जैसे जैसे वो भक्ति को सिंसियरली लेता है, भक्ति से भी पाप ख़त्म होते हैं, भगवान भी कृपा देते हैं, एक नियम के हिसाब से जीवन जीता है, चार नियम का पालन करता है, सब प्रसाद जो भी खाना खाता है भोग लगा के प्रसाद ग्रहण करता है, तो उसका लाइफस्टाइल बहुत प्योर बनता है। धीरे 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 जितना उसका लाइफस्टाइल प्योर बन रहा है उतना उसकी दृढ़ता बढ़ेगी। ऐसा कभी हो ही नहीं सकता इसका लाइफस्टाइल प्योर ना हो और वो बहुत ही डिटर्मिन्ड हो, बहुत मुश्किल है। <clears throat> ये रेयर है, एक्सेप्शनल हो सकता है कोई मान लीजिए, लेकिन जनरल रूल नहीं है ये। एक्सेप्शन का कोई रूल नहीं होता, लेकिन जनरल रूल नहीं है कि मान लीजिए कोई भक्ति व्यक्ति अपने पापों से मुक्त नहीं हुआ और बहुत ही दृढ़ है, भजता माम भजते माम दृढ़वता, है ना, येषाम तो अंतगतम पापम जननाम पुण्य कर्मणा, ये भगवान बताते हैं गीता में। तो फिर आठवें से जो श्लोक है ये बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, इन चार श्लोक में गीता का भगवान ने पूरा एसेंस दिया है। इसको चतुर्श्लोकी गीता भी कहते हैं। अगर इन चार श्लोकों को कोई पढ़ ले तो उसको गीता पढ़ने का लाभ भी मिलता है। चतुर्श्लोकी गीता की चार श्लोकों के अंदर भगवान ने सारी गीता का सारांश दे दिया है, है ना। तो पहले श्लोक में क्या कह रहे हैं, अब इस बात को बहुत गहराई से ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि बहुत ही हैवी वर्ड्स हैं, और दूसरा क्या कहेंगे, बहुत ही weight and heavy words in the sense ये बहुत ही डीप वर्ड है, इनमें बहुत वेट है, है ना, इसकी गहराई में जाना चाहिए, इस पर इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए। तो भगवान अपने बारे में बता रहे हैं क्या, अहम सर्वस्य प्रभवो, मैं हर चीज़ का मालिक हूँ, है ना। देखिए जैसे हमने बताया भगवान पावरफुल हैं, कंट्रोलर वही होता है जो पावरफुल हो। राजा पावरफुल है तभी कंट्रोलर है, है ना। प्राइम मिनिस्टर पावरफुल है, कंट्रोलर तभी है, उसी को कंट्रोल दिया जाता है। हम दुनिया में अलग अलग कंट्रोल पाना चाहते हैं, कोई अपनी फैमिली में कोई अपनी बात मनवाना चाहता है, हर जगह पे छोटी छोटी जगह पे हमारे कंट्रोलरशिप दिखती है। इस पर गहराई में देंगे तो हर जगह हर जगह दिखेगी, है ना। जहाँ पे हमारा बस चलेगा हम चलाना चाहेंगे, नहीं चलेगा वहाँ पे रिप्रेस हो जाएंगे।
तो भगवान हर चीज़ के मालिक हैं। क्या है? मता सर्वम प्रवर्तते, मुझसे ही सब कुछ निकला है। तो लॉ ऑफ ग्रेविटेशन फोर्स तो है, फॉर्मूला है, लेकिन ये ग्रेविटेशन फोर्स बनाया किसने, किसने तो डिस्कवर किया, बनाया किसने, है ना। ब्लैक होल है, बनाया किसने, एवोल्यूशन है, है ना, बनाया कैसे, सृष्टि है, बनाई किसने। तो भगवान कह रहे हैं सब कुछ मैंने ही करा है, है ना, कोई विस्फोट से किसी चीज़ से नहीं हुआ, ये मुझसे हुआ है। गीता का सिद्धांत जी कहते हैं। उससे पहले क्या करें, सारी बुद्धि भी मुझसे आती है। <clears throat> इति मत्वा भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। अगर कोई इसको जान लेता है और मेरी सेवा में लगता है, जानकर व्यक्ति बुद्धिमान बनता है, तो वो मेरी सेवा में लगता है। तो भगवान क्या कह रहे हैं, पहले ये जानो सब कुछ मुझसे निकला है, बुद्धिमान बनो और मेरी भक्ति करो। सबसे सरल कार्य है। जैसे हमने पहले बताया तस्याम सुलभ पार्थ आठवें चैप्टर में कि भगवान को प्राप्त करना बड़ा आसान है, है ना, क्योंकि भक्ति के द्वारा भगवान बहुत आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। लेकिन कि दिक्कत क्या आती है, भक्ति के द्वारा भगवान तो प्राप्त किए जा सकते हैं, लेकिन सारा प्रयास इसलिए किया जाता है कि हम भक्ति कर सकें। कि भक्ति की शुरुआत होती है श्रद्धा से, जब श्रद्धा ही नहीं तो भक्ति कहाँ शुरू होगी, <laughs> है ना। तो इसलिए क्या है, भक्ति से भगवान को समझ सकते हैं, लेकिन अब जितना व्यक्ति सिंसियर है भगवान उसकी श्रद्धा उतनी बढ़ाएंगे, है ना, क्योंकि भगवान भी चाहते हैं हर कोई मेरे पास आए। नहीं तो गीता के ज्ञान देने का क्या फ़ायदा जब भगवान को कुछ मतलब ही नहीं हमसे। <laughs> क्यों ये ज्ञान दे रहे हैं, क्यों इतनी बातें कर रहे हैं, क्यों अपने बारे में बता रहे हैं, क्यों बता रहे हैं बहुत ही जगह दुखालय हैं, क्यों बता रहे हैं आपको मेरे पास आना है, क्यों चाह क्यों बता रहे हैं आपको हमेशा खुश रहने की एक आपकी प्रवृत्ति है, आपको यहाँ पे कंप्लीट एंजॉयमेंट नहीं मिलेगा, है ना, ऐसा क्यों बता रहे हैं, मेरे धाम में वापस आ जाओ। क्यों भगवान चाहते हैं, चाहते हैं क्योंकि ये जगत किसी उद्देश्य के लिए साथ बनाया था, उसको समझ जाओ जल्दी से, जल्दी ये वापस आओ। यहाँ पे रहने की जगह नहीं है, आपके लिए रहने के लिए नहीं बनाया। यहाँ पर एक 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 ट्यूटोरियल पढ़ाना था, एक लेसन पढ़ाना था, वो सीख के जल्दी आओ। अब नौवें श्लोक में क्या बताते हैं, आठवें श्लोक में भगवान ने बताया कि सब कुछ मुझसे निकलता है। नौवें श्लोक में बताते हैं कि <clears throat> दो शुद्ध भक्त या भक्तों के बीच क्या बातें बातचीत होनी चाहिए। एक जेन्युइन डिवोटीज जो वास्तव में जेन्युइन डिवोटीज होते हैं, देखिए दुनिया में दो ही लोग खुश रहते हैं, एक तो बिल्कुल पागल व्यक्ति, एक वो भगवान के लिए पागल, एक दुनिया के लिए पागल, एक भगवान के लिए पागल। भगवान के लिए जो पागल है उसको शुद्ध भक्त कहते हैं, दुनिया के लिए पागल तो वैसे ही पागल है। <clears throat> तो क्या है, एक इग्नोरेंस इज ब्लिस है, एक लिए नॉलेज इज ब्लिस है। एक अज्ञानता में पागल है, एक अपना <clears throat> ज्ञान से पागल है, ज्ञान से भगवान से प्रेम करता है।
तो दुनिया में शुद्ध भक्ति खुश रह सकता है। और भगवान बताते हैं शुद्ध भक्त करता क्या है, वो क्या करता है। जब किसी और भक्त से मिलता है, जब दो शुद्ध भक्त मिलते हैं, क्या करते हैं, वो एक दूसरे को एनलाइटन करते हैं, एक दूसरे को ज्ञान देते हैं, ज्ञान शेयर करते हैं, है ना। इससे पहले ज्ञान तब शेयर करेंगे जब उनको कुछ पढ़ेंगे। एक्चुअली ज्ञान सिर्फ पढ़ने से भी नहीं आता, है ना, ये पढ़ना भी ज़रूरी है, इसको हम नकार नहीं रहे। और एक्चुअली जब हम भगवान के सामने भी आए, कई बार आप देखेंगे हम समझ नहीं आता क्या प्रार्थना करें, क्या बोलें। एक्चुअली हर चीज़ की प्रिपरेशन चाहिए। भगवान के सामने कुछ बोलने के लिए प्रिपरेशन चाहिए, क्या कि किस लिए आते हो मेरे पास, है ना। भगवान साक्षात विग्रह के रूप में है, हमें पता है, सुना भी है। एक भारतीय प्रवृत्ति भी है, चलो शुरू से संस्कार मिले होते हैं कि जाइए मंदिर में जाइए, लेकिन चलो पहले तो भौतिक इच्छा मांग लेते मांग लेते थे, अभी भी मांग लेते हैं, लेकिन मुझे भगवान से क्या प्रार्थना करनी चाहिए ये समझ नहीं आता। भगवान से प्रार्थना करने से पहले कुछ प्रिपरेशन चाहिए, अपने आप को तैयार करना पड़ता है। भगवान के सामने से सामने आने से पहले अपने आप को तैयार करना चाहिए कि मैं भगवान के पास जा रहा हूँ, क्या बोलूँगा। जिस व्यक्ति की रीडिंग नहीं है, श्रवण नहीं है, कुछ रियलाइजेशन नहीं है, वो भगवान के सामने करेगा क्या? <laughs> क्या करेगा, देख के चला जाएगा। <laughs> ये हमारे साथ ज़्यादातर लोगों के साथ होता है। भगवान के सामने आते हैं, हाथ जोड़ते हैं, जो इच्छाएं मांगनी है मांग लेते हैं। प्रभुपाद जी कहते थे <clears throat> the God is not your order supplier. आपने ऑर्डर कीजिए, मैं आपके ऑर्डर सप्लाई करूंगा। <laughs> भगवान को बुरा मत मानिए, हम इसी तरीके से डील करते हैं। भगवान मेरा ये कर दो, मेरा वो कर दो, ऐसा कर दो, फिर भक्ति करूंगा, फिर ये करूंगा। पॉजिटिव चेक्स हैं, अपने ऑर्डर दे के निकल जाते हैं। एक साधारण व्यक्ति भी यही करता है, भगवान के पास जाता है, अपने ऑर्डर लिस्ट लेके जाता है, क्योंकि भाई है, पावरफुल है, सब कुछ कर सकते हैं। इनके पास चाहे तो मेरे को <clears throat> बहुत बड़ा अमीर व्यक्ति बना सकते हैं, सारे काम पार कर सकते हैं, बहुत अच्छा पेपर मेरा क्लियर हो सकता है, बहुत अच्छी जॉब लग सकती है, और नहीं चाहे तो ये कुछ भी ना करें। चलो इतनी तो श्रद्धा है, अच्छा है, इस श्रद्धा के साथ आना भी अच्छा है, लेकिन यहाँ पर रुकना नहीं चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। जब मैं भगवान से मिलने जाऊँ तो मुझे क्या तैयारी करनी चाहिए, ये साक्षात भगवान है। तो उस व्यक्ति को आध्यात्मिक प्रयास करने चाहिए। पढ़ने से एक ज्ञान मिलता है भगवान के बारे में, पढ़ने के बाद अप्लाई करने से विज्ञान प्राप्त होता है। विज्ञान का मतलब wisdom, one is knowledge, one is wisdom. Wisdom means realization. दुनिया में व्यक्ति को ज्ञान खूब हो सकता है, लेकिन ज्ञान ना ज़्यादा काम नहीं आता। ज्ञान जब तक समझ नहीं आता ना, अनुभूतियों के द्वारा, रियलाइजेशन के द्वारा, वो ज्ञान का ज्ञान ही रह जाता है। रियलाइजेशन क्या होता है? जो भगवान हृदय से आपको ज्ञान को समझाते हैं, आपके प्रयासों से प्रसन्न होके। वास्तव में अगर व्यक्ति सिंसियर है तो भगवान तो उसको हमेशा कुछ ना कुछ साक्षात्कार दे ही दे ही होते हैं, रोज ही कुछ ना कुछ उसके साथ होता है। जैसे इंग्लिश में कहावत है, अगर आप हथौड़े हो तो आपको हर जगह कील नज़र आएगी, है ना। कि <clears throat> अगर आपकी नज़र हथौड़े की जैसी है तो आपको हर जगह कील नज़र आएगी। तो वास्तव में आ, अगर आपके अंदर भगवान को पाने की इच्छा है या भगवान को समझने की इच्छा है तो हर चीज़ आपको भगवान से जुड़ी दिखेगी, है ना। हर चीज़ आपको कील के समान भगवान से जुड़ी दिखेगी। एक दो शुद्ध भक्त क्या करते हैं, आपस में एक दूसरे से चर्चा करते हैं और <clears throat> एक दूसरे को ज्ञान देके बढ़ाते हैं, है ना। सुनते हैं। सुनना कोई चाहता नहीं आजकल, नहीं, किसी को सुनना बहुत बड़ी तपस्या है, कोई नहीं सुन के सह सकता। हर कोई दिखाता था मेरे को आध्यात्मिक जीवन में भी मेरे को कितना ज़्यादा ज्ञान है, मैं कितनी रीडिंग करता हूँ, है ना। लेकिन यहाँ पे उद्देश्य क्या है, एक दूसरे को एनलाइटन करना, कृष्ण के करीब लेके जाना। तो जब भी हम दो लोगों से मिले, भगवान को प्रसन्न करना है। और इसमें क्या कह रहे हैं, भगवान को प्रसन्न तो होंगे होंगे, अलग बातें हैं, अलग बातें हैं, लेकिन व्यक्ति कैसे खुश होगा इस जीवन में। व्यक्ति, भगवान बता रहे हैं, एक भक्त कैसे खुश रहता है, जब आपस में मेरी चर्चा करते हैं तो दोनों का ज्ञान बढ़ता है, तो शांति चरमंती चा, दोनों खुश रहते हैं, दोनों भक्त। भगवान तो प्रसन्न होते ही होते हैं, लेकिन दो भक्त खुश रहते हैं। आ, जन जो आध्यात्मिक जगत की जो यात्रा है, so journey is as good as destination, है ना। इस यात्रा को सही से प्रोसेस को फॉलो करने के बाद जितना आनंद मिलता है उतनी आनंद भगवत धाम जाने में मिलता है, है ना। वास्तव में सिंसियर भक्त है, बहुत टेस्ट मिल होता है उसको स्पिरिचुअल लाइफ में, बहुत रियलाइजेशन आ रही होती है, बहुत मैजिक्स हो रहे होते हैं, बहुत रेवलेशन हो रही होती है उसके साथ, बहुत एक्सपीरियंसेस आ रहे होते हैं। और ये हर किसी का हक है, हर किसी के पास इसकी अपॉर्चुनिटी है। हाँ, भगवान चाहते हैं lots of realisation low, lots of experiences low, lots of magic देखो अपने साथ, भक्ति करो, देखो साक्षात आपको इसका परसेप्शन मिलेगा। हाँ, लेकिन सिंसियर भक्ति के लिए, कैजुअल भक्ति के लिए नहीं। तो आगे क्या कहते हैं भगवान दसवें श्लोक में, ये सबसे महत्वपूर्ण श्लोक है। जब भक्त इस प्रकार बात करते हैं तो क्या है, और आपस में संतुष्ट रहते हैं और तुष्ट हो जाते हैं, और फिर क्या है, भगवान उनको क्या करते हैं, बुद्धि देते हैं। तेषाम सतत युक्ता नाम, जो इस प्रकार भजताम प्रीति पूर्वकम, यहाँ पे प्रीति बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं जो भक्ति में लगा है उसको भगवान बुद्धि दे देंगे। प्रीति पूर्वकम किसको भक्त, किसको देते हैं भगवान बुद्धि? जो प्रीति के साथ लगा है, with love and devotion. This is what Krishna wants. भगवान को आपसे चाहिए क्या, क्या दे सकते हैं, क्या खिला सकते हैं, क्या चीज़ ऑफर कर सकते हैं। भगवान के पास सब कुछ है दुनिया का, भगवान ने तो बनाया <laughs> सब कुछ। बस भगवान हमारा प्रेम चाहते हैं, है ना। जो प्रेम के साथ भगवान की सेवा करना चाहता है, है ना, या इच्छा रखता है मैं भगवान को प्रेम करूं। प्रभुपाद जी कहते थे हमें भगवान से ये प्रार्थना करनी चाहिए, लेट मी लव कृष्णा, है ना, मैं भगवान से प्रेम करना चाहता हूँ।
तो <clears throat> फिर भगवान चौथे ग्यारहवें श्लोक में क्या बताते हैं? ददामी बुद्धि को हम पहले श्लोक में बताते हैं, दसवें श्लोक में, दस दसवें अध्याय के दसवें श्लोक में हम चर्चा कर रहे हैं। ददामी बुद्धि योगम तुम ये न माम उपयांति ते, कि कैसे मेरे धाम में आना है। सबसे अल्टीमेट भगवान का जो फोकस है, ये व्यक्ति यहाँ से भौतिक कैसे निकल के धाम में आ जाए, फंसा रहेगा। और इसकी मृत्यु, किसी की मृत्यु किसी समय भी हो सकती है। तो हमें लगा ठीक है अभी तो पच्चीस साल उम्र है, बीस साल उम्र है, अभी तो बहुत समय है, कुछ नहीं पता आगे समय क्या हो। आज मन इतना ख़राब है, आगे आगे और ख़राब हो जाए, है ना। आज हमारी चेतना आगे आगे और ख़राब हो जाए, और भक्ति करना मुश्किल हो जाए, कलयुग बढ़ रहा है। इसलिए अभी सही प्रयास करने शुरू करने चाहिए फुली कृष्णा कॉन्शियस होने का और भगवान से प्रेम करने का। अब भगवान ग्यारहवें श्लोक में क्या कहते हैं <clears throat> कि ऐसे जब भक्त चर्चा करते हैं उनको मैं बुद्धि देता हूँ, और बुद्धि कैसे करता हूँ, मैं उनको ज्ञान देता हूँ। ज्ञान दीपेन भास्वता, और उनके अंधकार को मैं ख़त्म करता हूँ। ज्ञान के दीपक से उनके अंदर के अंधकार को मैं ख़त्म करता हूँ। आज जो अध्याय छोटा रहेगा क्योंकि कई सारी विभूतियों की आगे चर्चा आएगी, तो किसी के कुछ प्रश्न हो तो आगे पूछ सकते हैं। तो आगे फिर बारहवें श्लोक से अर्जुन बोलना शुरू करते हैं, है ना। अभी तक दोस्त के रूप में सुन रहे थे, अब और कन्विंस हो, भगवान ने अपने बारे में बताना शुरू किया। आप कहते हैं अर्जुन, परम ब्रह्म परम धाम, आप पवित्र हो, आप परम भगवान हो, है ना, और आप सबसे पवित्र हो। आदिदेवम अजम विभुम पुरुषम शाश्वत दिव्यम, आप दिव्य हो, है ना। और फिर क्या कहते हैं, ये मैं नहीं कह रहा, कौन कौन कह रहे हैं? नारद, असित, देलव, देवल, व्यास, ये वैदिक अथॉरिटीज हैं। कोई कहे कि अर्जुन तो चापलूसी कर रहे थे, अपना दोस्त था उनको भगवान बता दिया, नहीं, उन्होंने कहा मैं नहीं, ये वैदिक अथॉरिटी है। नारद मुनि वैदिक अथॉरिटी है, व्यास देव सारे ग्रंथ लिखे, वैदिक अथॉरिटी है। जब ये कह रहे हैं तो बात में वेट है, है ना। तो बारहवें से तेरहवें श्लोक में अर्जुन ने दो श्लोक बोले। इसमें कहा, भगवान की सुपरमेसी को एस्टैब्लिश किया कि आप भगवान परम भगवान हैं और आप ही सबसे प्योर हैं, आप ही एब्सोल्यूट ट्रुथ हैं, कोई भी आपके बारे में नहीं जानता। चौदहवें श्लोक में अर्जुन बता रहे हैं, जो आपने मुझे बताया है किसी को नहीं पता, है ना, ना किसी देवता को पता है, ना किसी राक्षस को पता है, है ना। सिर्फ इस ज्ञान को आप स्वयं जानते हैं और कोई नहीं जानता। और कृपया करिए मुझे और बताइए, मैं आपके बारे में सुन जो सुन रहा हूँ उससे मैं संतुष्ट नहीं हूँ, मेरी आंखें कान नहीं भर रहे उससे, है ना, मुझे और बताइए। तो एक कृष्ण कॉन्शियस व्यक्ति जो ज्ञान लेता है उसके ये सिम्टम्स बताएंगे। <clears throat> वो भगवान के बारे में जब सुनता है तो कभी संतुष्ट नहीं होता। एक चीज़ का लालच हर किसी को आना चाहिए, भगवान के बारे में सुनने का, जानने का। Let me understand Krishna more. और फिर क्या कहते हैं भगवान, अठारहवें श्लोक में अर्जुन बताते हैं कि मैं आपके बारे में सुन के संतुष्ट नहीं हूँ, मुझे और बताइए, क्योंकि मुझे आपके अमृत जैसे जो शब्द है उसका मैं स्वाद ले रहा हूँ। और फिर भगवान बताते हैं अपनी विभूतियाँ, विभूति मतलब ऑपुलेंसेस, ऐश्वर्य के बारे में बताते हैं कि मेरा ऐश्वर्य बिल्कुल अनलिमिटेड है। हम हर श्लोक पर चर्चा नहीं करें क्योंकि हम इसका ओवरव्यू देना चाहते हैं। आगे विभूतियाँ आएंगी कई प्रकार की, तो उस पर भी हम एक ओवरव्यू बेसिस पे बताएंगे। फिर भगवान बताते हैं कि मैं सबके हृदय में बैठा हूँ, है ना, मैं ही शुरुआत हूँ, मैं ही अंत हूँ, सबका, सब जीवात्माओं की मैंने ही शुरुआत करी है, मैं ही अंत हूँ, है ना, सबके हृदय में मैं बैठा हूँ। यहाँ पे भगवान ये कहने का प्रयास है, हर कोई जीवात्मा मेरे से ही आया है, है ना, और मेरे में सम, मेरे में ही समा जाता है जब सृष्टि की पले हो जाती है। अब फिर क्या है, भगवान अपनी विभूति के बारे में बताना शुरू करते हैं। जैसे बताते हैं जितने भी चमकने वाली चीज़ें हैं उसमें कौन है, मैं हूँ सूर्य। सूर्य सबसे ज़्यादा चमकता है। जितने भी देवता हैं उसमें सबसे प्रमुख देवता कौन है, इंद्र। कि जहाँ कहाँ कहाँ मेरा ऐश्वर्य देख सकते हो। इसको साधारण भाषा में कहेंगे, मान लीजिए उस समय क्रिकेट नहीं था, मान लीजिए कहेंगे, अगर ऐसा कहना होता कि भगवान का ऐश्वर्य भगवान बता रहे हैं, जहाँ भी विभूति है, जो स्पेशल चीज़ है, जब स्पेशल पावर कहीं दिखती है, वो मैं हूँ। मान लीजिए क्रिकेट का उदाहरण, अगर क्रिकेट में कहें तो भगवान अगर उदाहरण देते तो सचिन तेंदुलकर मैं हूँ। इसमें कहने का मतलब क्या है कि एक स्पेशल इसको एम्पावरमेंट मिली है, कहाँ से, मुझसे ही आई है, है ना। जो इसकी एबिलिटी इन मैन, व्यक्ति इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, क्यों? उसके अंदर जो एबिलिटी है वो मेरे कारण ही आई है, है ना। तो इस प्रकार भगवान अब इक्कीसवें श्लोक से कई तरह की विभूतियों के बारे में बताना शुरू करते हैं, है ना। तो एक दो विभूति में हम इसमें पढ़ लेते हैं, जैसे कि जितने भी रुद्र हैं उसमें मैं शिव हूँ, जितने भी यक्षस हैं उसके अंदर मैं कुबेर हूँ, जितने भी वसु हैं उसमें मैं अग्नि हूँ, जितने भी पर्वत हैं उसमें मैं मेरु हूँ। तो उस प्रकार से तो ये आप खुद पढ़ सकते हैं। <clears throat> हर चीज़ पे चर्चा करना तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि कई प्रकार की इसमें विभूतियाँ हैं। हर श्लोक में चार चार विभूति, तीन तीन श्लोक विभूति ऐसे दे रखी हैं। लेकिन एंड में चालीसवें श्लोक में भगवान क्या बताते हैं कि मेरी ऐश्वर्य का कोई अंत नहीं है। तो मैं आपको थोड़ा सा बता रहा हूँ हिंट के लिए, है ना। ये तो बस सिर्फ एक, एक मेरा स्पार्क है और मैं अपने एक छोटे से स्पार्क से पूरे जगत को क्रिएट कर देता हूँ, है ना, पूरे जगत को बना देता हूँ। और फिर क्या करता हूँ, भगवान कहते हैं मैं ऑल परसेप्ट, इस जगत को बनाने के बाद इस जगत में हर जगह विद्यमान हो जाता हूँ, है ना, हर अणु में एक परमा, एक सुपर सोल के रूप में, है ना। जैसे फिर आता है क्षीरोदकशायी, कारणोदकशायी, गर्भोदकशायी विष्णु।
तो इसे बताने की हाँ ये जानो मेरी महानता, कितना मैं पावरफुल हूँ और मुझसे ही सब कुछ निकला है। मेरी भक्ति करके व्यक्ति हर प्रकार के पाप से मुक्त हो जाता है और अंत में मेरे ही धाम को वापस लौटता है। और कैसे मेरे दो शुद्ध भक्त आपस में हमेशा खुश रहते हैं। गीता के चतुश्लोकी गीता का जो यहाँ पे एसेंस बताया कि सब कुछ मुझसे ही निकला है और भगवान के जो शुद्ध भक्त हैं हमेशा निरंतर भगवान के बारे में चर्चा करते हैं। और ऐसे भक्त जो भगवान की प्रीति से भगवान की पूजा कर रहे हैं, भगवान उनको विशेष बुद्धि देते हैं तो क्या कैसे वो भगवान के धाम आ सकते हैं। और भगवान ऐसे लोगों को ज्ञान देते हैं, ज्ञान दीपेन भास्वता। हाँ, उनको कृपा करने के लिए भगवान उनको ज्ञान का दीपक जलाते हैं, उनके सारा अंधकार खत्म करते हैं। दुनिया में जब तक हमें भगवान की कृपा नहीं मिलेगी तब तक हम भगवान को नहीं समझ सकते। भगवान को समझने के लिए हमें भगवान की कृपा की ज़रूरत है। तो ये अध्याय थोड़ा सा आपको पढ़ना पड़ेगा, इसमें जो विभूतियाँ हैं हर विभूति चर्चा करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा। अगर आपके कुछ प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं और फिर हम आगे बढ़ते हैं।
नाम ले लो। तो
स्टॉप करें आप। People are watching, if you when you saying people are watching, be hearing you basically.
तो I asking question. तो हिमांशु तिवारी जी क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि by the mercy of Krishna and Prabhupada I have listened that Goswami has been working 22 hours in a day. So how can we do at least 2 or 3 hour work in a day so we can be strong in spiritual life as well as material life?
तो क्वेश्चन आपने सुना होगा, हम दो तीन घंटे काम क्यों करना है हमें हमें तो चौबीस घंटे काम करना है। गोस्वामी काम नहीं करते थे, वो भगवान की सेवा में लगे रहते थे, है ना। आ, कई प्रकार के लोग हैं यहाँ पर इस धरती पे होते हैं। एक हैं जो बिल्कुल अभक्त हैं, एक हैं मान लीजिए उसमें एक कैटेगरी है जो भक्त बनने का प्रयास कर रहे हैं, और एक हैं जो परफेक्ट डिवोटी बन चुके हैं, जिनको कहते हैं जीवन मुक्त। जब व्यक्ति जीवन मुक्त हो जाता है तो 24 घंटे भगवान की सेवा करता है, है ना। अपने मन से, बॉडी माइंड एंड वर्ड्स, तीन चीज़ों से भगवान की सेवा करता है। बॉडी से, अपने माइंड से, अपने वर्ड से 24 घंटे भगवान की सेवा लग करता है। तो ऐसे करते हुए प्रकृति के तीन गुणों से ऊपर उठ जाता है। उसको कहते हैं जीवन मुक्त सउचयते। उसके लिए क्या खाया, क्या क्या नहीं खाया, कब खाया, कब नहीं खाया, कुछ परवाह नहीं करता। वो इतना एब्जॉर्ब रहता है, उसकी ईटिंग और स्लीपिंग बहुत रिड्यूस हो जाती है। तो ज़बरदस्ती कुछ भी नहीं होता। जैसे आपने कहा सिर्फ दो तीन घंटे काम, मुझे मुझे आपका काम नहीं समझ आया, मैं इसको यहाँ पे भक्ति का एक सिग्नल मान के चलता हूँ। तो हम दो तीन घंटे भक्ति कैसे करें, है ना। काम तो हर कोई अपने चौबीस घंटे करता ही है। दो तीन घंटे भक्ति निकालने के लिए अपनी सोलह माला का जप, एक घंटा रीडिंग, कुछ मंगल आरती, कुछ कुछ श्लोकों को पढ़ना गीता के, कुछ सुनना, ये हर किसी को निकालना चाहिए, है ना। हर किसी को अपने ऊपर टाइम जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए।
तो क्या होता है, जब हम अपने ऊपर टाइम इन्वेस्ट नहीं करते और एक्सटर्नल गोल्स में लगे रहते हैं तो क्या होता है, अंदर से एक डिससेटिस्फेक्शन आती है, है ना, हम पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं हो पाएंगे। तो इसको कहते हैं पर्सनल डेवलपमेंट। हर किसी को अपने पर्सनल डेवलपमेंट, बाहर के लोग भी पर्सनल डेवलपमेंट में काम करते हैं, कैसे अपनी सेटिस्फेक्शन बढ़ाएं, कैसे क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ाएं। लेकिन भक्त जानते हैं सत्य को। पर्सनल डेवलपमेंट क्या है कि कितना मेरा, जितना मेरा संपर्क कृष्ण से ज़्यादा बढ़ेगा, जब दो तीन घंटे की बात कर रहे हैं, ये दो तीन घंटे आप काम नहीं कर रहे। हम आध्यात्मिक इसको लैंग्वेज में ये बोलते हैं, भक्ति की लैंग्वेज में, कि कृष्ण के साथ समय बना बिताना। चैंटिंग कुछ कार्य नहीं है, चैंटिंग आप कृष्ण के साथ समय बिता रहे हैं। When you're chanting, you are with Krishna. When you're hearing Bhagavad Gita, you are with Krishna. You're hearing his message, what Krishna says. And we are attending to deities, you are, you are seeing Krishna. So that way, तो जीवन का लक्ष्य तो होना चाहिए चौबीस घंटे भगवान के साथ रहें, लेकिन अभी हम साधना प्रैक्टिस कर रहे हैं, है ना, तो एटलीस्ट दिन में दो तीन घंटे जरूर निकालें, जिसमें सोलह माला का जप, मंगला आरती करना, कुछ रीडिंग जरूर करनी चाहिए, ताकि हमारी रोज़ की इंस्पिरेशन बनती रहे और धीरे धीरे इसको बढ़ाना भी चाहिए। और इसकी प्रेरणा आप अपने साथ वाले भक्तों से ले सकते हैं। इसको हमने कई सारे ऐसे भक्त हैं जो रोज़ सोलह माला का जप करते हैं, बहुत प्रैक्टिकल है, अपने शेड्यूल को उस प्रकार से डिज़ाइन करते हैं, अपनी चीज़ों को प्रायोरिटाइज करते हैं। ये तो एक बेसिक टाइम मैनेजमेंट करके भी करा जा सकता है, है ना। तो व्यक्ति जब पढ़ेगा तो स्पिरिचुअल लाइफ की इंपॉर्टेंस पता लगती है, सुनेगा तो ज़्यादा और उसको क्लैरिटी मिलती है और वो फिर आगे बढ़ता है। तो एक हर चीज़ का ग्रेजुअल प्रोसेस है। हो सकता है कोई चार माला आठ माला कर रहा हो, तो धीरे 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 एक अच्छा आध्यात्मिक मार्गदर्शन लेके अपने वरिष्ठों से आध्यात्मिक मार्ग में आगे बढ़ना चाहिए। Next question.
Gaurav Singhal Prabhu का प्रश्न है, दो प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि ब्रह्मज्योति क्या होता है प्रभु जी, प्लीज़ डिटेल में बता दीजिए। और दूसरा प्रश्न है कि कृष्ण अगर आकार रूप में कैसे दिख, दिखते हैं।
हम्म, तो इनका पहला प्रश्न, ब्रह्म ज्योति कैसे होती है, ब्रह्म ज्योति क्या होती है? ब्रह्म ज्योति सिंपल सा है, इसको भगवान गीता में बताते हैं कि ब्रह्म ज्योति भगवान का जो शरीर से जो प्रकाश निकलता है उसको कहते हैं ब्रह्म ज्योति, है ना। कुछ लोग जब मेडिटेशन करते हैं, गॉड इज लाइट, वो कहते हैं कि हम मेडिटेशन करके हमें लाइट के दर्शन होंगे। वास्तव में ब्रह्म ज्योति है। अगर कोई इतना ऊपर जाए तो, वैसे साधारणतः ये पॉसिबल नहीं है। पहला प्रश्न, ब्रह्म ज्योति भगवान के शरीर से जो रोशनी निकलती है, और कुछ लोग जो भगवान को निराकार मानते हैं वो इस ब्रह्म ज्योति में लीन होना चाहते हैं, क्योंकि उनको यहीं तक के सुख के बारे में पता है। इसका वो कहते हैं ब्रह्मानंद का सुख। इसमें भी टेस्ट है, लेकिन भगवान बताने टेम्प्रेरी टेस्ट है, एक दिन खत्म हो जाएगा। और क्या है, व्यक्ति ब्रह्म ज्योति में जो लीन हो गया है वो दोबारा गिरेगा। ब्रह्म ज्योति में लीन होने का मतलब वो प्रकाश में जाके मिल जाता है। और इसको एक उदाहरण से समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति को आपने कमरे में अकेला बंद कर दिया, उसके बाद कुछ करने के लिए कोई एक्टिविटी नहीं, वो बस बैठा है, तो व्यक्ति कमरे से बाहर निकल के जाना चाहेगा, तो जैसे ही बाहर निकलता है तो बहुत ही दिक्कत में गिर जाता है। तो ब्रह्म ज्योति में कोई एक्टिविटी नहीं है, कोई फॉर्म के दर्शन नहीं है, सिर्फ लाइट है। लाइट को कब तक देखते रहेंगे? और दूसरा, भगवान का क्या है,
कृष्ण।
कृष्ण का आकार कैसा है? कृष्ण का आकार शास्त्र में वर्णन है, जो हम भगवान के जो विग्रह बनाते हैं, त्रिभंग मुरारी है, भगवान के हाथ में मुरली है, मोर पंख है, ऐसे उनका थ्री बेंड फॉर्म है, इस प्रकार की उनकी आईज़ हैं, लोटस आईज़ हैं, और उनकी हर जगह इस इन जगह पे लालिमा होती है। तो इस प्रकार से भगवान के हम एक विग्रह बनाते हैं, जो भगवान खुद बता रहे हैं उद्धव को ग्यारहवें स्कंद में, उसके हिसाब से विग्रह बनाए जाते हैं। तो भगवान का एक आकार है, अभी आप देखेंगे ग्यारहवें जब अध्याय आएगा तो भगवान अपना विराट रूप के बाद अर्जुन भगवान से प्रार्थना करेंगे, मुझे अपना द्विभुज रूप रूप दिखाइए, श्याम सुंदर रूप दिखाइए, मैं इससे आकर्षित हूँ, विराट रूप से तो मैं नहीं। तो फिर वो अपना द्विभुज दिखाते हैं अर्जुन अर्जुन को भगवान। तो इस पर नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, तो आज यहीं पे विराम देते हैं। तो इस श्लोक से हमें ये शिक्षा मिलती है कि भगवान बहुत महान है और हर जीव महान बनने का प्रयास कर रहे हैं इस भौतिक जगत में। बस मैं दो मिनट और इसमें एक, एक शिक्षा जरूर देना चाहेंगे। हर ज, हर कोई व्यक्ति जब तक शुद्ध भक्त नहीं बना, कुछ ना कुछ लेवल पे भगवान से कंपटीशन कर ही रहा है। जब तक वो प्योर डिवोटी नहीं बना, कुछ ना कुछ हर लेवल पे कंपटीशन कर रहा है, क्योंकि वो परफेक्शन है। जब बिल्कुल प्योर हो जाता है तो भगवान से कंपटीशन करना बंद करता है। कंपटीशन का मतलब क्या है? कि वो भी भगवान बनना चाहता है, मैं भी अट्रैक्टिव बनना चाहता हूँ, है ना। ये भगवान के सामने खिलौने के समान है। भगवान देखते हैं अरे अरे इसको तो अभी खिलौने से खेलने की आदत है, इसको आकर्षित होना चाहिए, अट्रैक्ट होना चाहिए मेरी तरफ। अभी ये खुद ही अपने आप को दिखाना चाहता है दुनिया में, खुद ही बहुत कुछ करना चाहता है, तो अभी इसका समय नहीं आया, है ना। और ठीक है, एक रूप से भगवान खुश तो नहीं होते, एक तरफ से यह है कि चलो भक्ति के द्वारा अगर भगवान किसी को भक्ति देते हैं तो उसके द्वारा बन जाते हैं, ठीक है। इतना सस्ते से ये मेरे को भगवान को कोई खरीद नहीं सकता, है ना। कोई कहे कि मैं हर तरह की इच्छा भी कर लूँ और मुझे भगवान भी मिल जाए, तो दो दो नाव में पैर डाल के व्यक्ति आगे नहीं बढ़ सकता। So God realization and sense gratification go ill together, दोनों आपस में टकराते हैं, दोनों आपस में कभी मिलेंगे नहीं। कोई आत्म साक्षात्कार भी कर ले, खूब इंद्रिय तृप्ति भी करे, दोनों मिलेंगे नहीं। तो ना माया मिले ना राम, ना भगवान मिल पाएंगे। सेंस ग्रेटिफिकेशन तो चाहे फिर भी अवेलेबल है, लेकिन उसमें कुछ संतुष्टि नहीं है, है ना। आप हर किसी का अपना पर्सनल अनुभव है। तो हमें महान बनने की जगह भगवान का शुद्ध भक्त बनने का प्रयास करना चाहिए। और भगवान ऐसे व्यक्ति, क्योंकि भगवान महान है, शक्तिशाली है, तो व्यक्ति जब वास्तव में शुद्ध भक्त बन जाता है तो भगवान उसको भी शक्तिशाली बनाते हैं। उसके वचनों में, उसके कार्यों में बहुत शक्ति होती है। वो बिना कहे भी बहुत कुछ संदेश दे देता है। ये एक शुद्ध भक्त की पहचान होती है। उसके साथ रहने से ही प्योरिटी फील होती है, है ना। जैसे ध्रुव महाराज थे, जब तपस्या कर रहे थे, उनकी शुद्धता से, उनके कृष्णा कॉन्शियस से पूरे ब्रह्मांड हिल गया था, है ना। जब व्यक्ति प्योर होता है तो पूरे ब्रह्मांड को भी प्रभावित कर सकता है। तो हमें भगवान की भक्ति करके शुद्ध बनने का प्रयास करना चाहिए। और जब भगवान हमारे साथ हैं तो सारी शक्ति भगवान की हमारे साथ है, और जब हम अकेले हैं तो हम अनाथ हैं।
दो प्रश्न होंगे।
इसके बाद और प्रश्न लेंगे, आप कल पूछ लेगा।
अच्छा, तो गौरव सिंगल प्रभु का प्रश्न है कि भगवान परमात्मा और मोहित गुप्ता जी का प्रश्न है कि सोल भगवान का अंश, मोहित गुप्ता प्रभु,
किनका सौरभ? हाँ, मोहित गुप्ता।
सोल भगवान का अंश है, फिर उसकी उत्पत्ति भगवान के किस अंग से हुई है?
किस अंग से हुई है? <laughs> ऐसे अंग का तो वर्णन नहीं, भगवान से हुई है, कौन से अंग से निकली ये इतनी भगवान की एनर्जी है। ऐसा कोई हमें पढ़ने को विवरण नहीं आया कौन से अंग से निकली भगवान के, भगवान की बॉडी से निकली है ना, भगवान ने इसकी उत्पत्ति करी, तो ऐसे वर्णन आता है। और
दूसरा प्रश्न गौरव सिंघल प्रभु का है कि ब्रह्मन, ब्रह्म परमात्मा और भगवान में डिफरेंस बता दीजिए। लास्ट है, और गीता में बताया था कि ब्रह्मन लिविंग एंटिटी है, वो कैसे है?
ब्रह्म दो तरीके भ्रम होते हैं, ब्रह्म परमात्मा और भगवान में क्या फ़र्क है। ये भगवान के साक्षात्कार के तीन स्टेजेस हैं। जो शुरुआती लोग होते हैं वो भगवान को सिर्फ निराकार देख पाते हैं, और जैसे मान लीजिए एक ट्रेन है, दूर से दिखती है तो सिर्फ धुआं धुआं दिखता है, कुछ पास देखते हैं थोड़ी थोड़ी लाइट दिखती है, और पास है तो पूरी ट्रेन दिखती है। तो जब भगवान से बहुत दूर दूर देखते हैं तो निराकार दिखते हैं बस, और पास आते हो परमात्मा। परमात्मा मतलब भगवान हर कण कण में विद्यमान है, तुम्हारे हृदय में भी बैठे हैं, ये होता है परमात्मा। तो भगवान का जब फुल रियलाइजेशन, जब ट्रेन बिल्कुल सामने आ गई, वो क्या है? भगवान, जब भगवान का स्वरूप है। जैसे दूर से देखने से एक पहाड़ सिर्फ धुआं धुआं, एक धुंध सी दिखता है, पास जाके थोड़ा देखें तो हरियाली दिखती है, और पास देखें तो उसमें गायें, पेड़ चढ़, तो इस प्रकार से दूर से धुंधली जो है, जो फोक है पेड़ एक पहाड़ की, वो ब्रह्म रियलाइजेशन है। दूसरा हरियाली जो है परमात्मा। तीसरा भगवान, जब हम उस पेड़ पे चढ़, उस पहाड़ पे चढ़ते हैं, अलग अलग पेड़ दिखते हैं, अलग अलग गायें दिखती हैं। तो जब भगवान का सबसे क्लोज रियलाइजेशन, ये भगवान रियलाइजेशन, जब आपने भगवान को साक्षात कर लिया, who is supreme personality of God it. और भ्रम दो तरीके के होते हैं, और भ्रम कभी परमात्मा को भी भ्रम बोला जाता है, ये कॉन्टेक्स्ट में देखा जाता है किस लिए यूज़ किया गया है। तो भ्रम दो प्रकार के हैं, एक जीव भ्रम जीवात्मा, और एक भ्रम परम भ्रम भी कहा जाता है, कभी इसको भ्रम भी कहा जाता है। तो श्लोक के कॉन्टेक्स्ट में देखना पड़ता है कि किसके लिए बात की है। तो परम भ्रम परमात्मा की बात भी होती है कभी कभार।
आखिरी प्रश्न है कि हिमांशु तिवारी जी पूछ रहे हैं कि is Krishna a time?
हम्म।
If yes then why people waste a single second of time?
Krishna इस टाइम भगवान ने समय का निर्माण किया ताकि सबको ये हर क्षण अपॉर्चुनिटी दे सकें कि आप मेरी भक्ति कर सको। अब टाइम फैक्टर ही नहीं होता तो सब कुछ स्टिल होता, नहीं तो भगवान ने टाइम फैक्टर डाला और <clears throat> ताकि सबको अवसर देने के लिए हर कोई भगवान की भक्ति कर सके। जो समय है ये भगवान की क्षय शक्ति है, डिस्ट्रॉइंग पोटेंसी है। समय के द्वारा भगवान हर चीज़ का विनाश करते हैं, है ना। अंडर द पीवीओ जब सृष्टि की रचना करते हैं तो तीन चीज़ें होती हैं, समय, इंग्रेडिएंट्स और क्रिएटर। एक समय होता है और सृष्टि के कई सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं और क्रिएटर भगवान स्वयं। इन तीनों के साथ इस भौतिक जगत की रचना होती है। समय भगवान की क्षय शक्ति है, कालो उसमें भगवान कहते हैं मैं काल हूँ, काल के रूप में सबको हर भी लेता हूँ। तो इसका एक सिंपल हमारे लिए प्रैक्टिकल सॉल्यूशन यह है कि हर समय हमने हमें भगवान क्षण, हर क्षण हमें समय दे रहे हैं, हर क्षण दे रहे हैं, एक एक क्षण से बनता है। इसके समय के सेकंड से भी नीचे आ, इसकी कैटेगराइजेशन होती है, डिवीज़न होती है। हर क्षण भगवान हमें देना है भक्ति करने के लिए। क्षण बनाया, समय बनाया भगवान ने ताकि हम उनकी भक्ति कर सकें। So every moment Krishna is giving us opportunity to worship him. Hare Krishna.